अज्ञानता को दूर करके ज्ञान की जोती जलाई है गुरू के चर्णों में रहकर हमने सिक्षा पाई है गलत रहा पर भठके जब हम तो गुरू नहीं रहा दिखाई है हर साल 5 सितंबर को भारत में सिक्षक दिवस मनाया जाता है ये दिन है जब आप उन लोगों के लिए अपना प्यार और सम्मान दर्शाते हैं जिन से आपको कुछ खास सीखने को मिला है जिन के लिए आप अपना सम्मान प्रकट करते हैं वो स्कूल टीचर से लेकर कॉलिज प्रोफेसर तक ट्रेनर से लेकर कोश तक कोई भी किसी भी शेत्र का हो सकता है ये हम सभी जानते हैं कि इस दिन भारत के पहले वाइस प्रेजिडेंट और दूसरे प्रेजिडेंट डॉक्टर सर्वपली राधा कृष्णन का जनम हुआ था उनका जनम दिन भारत में टीचर्स डे के तौर पर मनाया जाता है पर हम ये नहीं जानते कि सिर्फ उनके जनम दिन पर टीचर्स डे क्यों मनाया जाता है और इतियास में वो कौन सा किस्सा हुआ था जिसके बाद से 5 सितंबर को टीचर्स डे के तौर पर मनाया जाने लगा इस वीडियो को अंतर तक देखते रहिए मैं आपको टीचर इस डे की पूरी कहानी बताऊँगा डॉक्टर सर्वपली राधा कृष्णन भारतिय सिक्षक और महान फिलोसफर थे पॉलर्टेक्स जॉइन करने से पहले वे 40 वर्षों तक सिक्षक रहे वे ऑक्सफोर्ड इनिवर्सिटी में भी प्रोफेसर रह चुके है डॉक्टर सर्वपली राधा कृष्णन ने भारत को सिक्षा के शेत्र में नई उचाईयों पर ले जाने में एहम भूमिका निबाई है बच्पन से किताबे पढ़ने के शौकीन राधा कृष्णन का जनम तमिल नाडु के तिरुतनी गाउं में 5 सितंबर 1888 को हुआ था डॉक्टर राधा कृष्णन को सर्वपली नाम उनके पूर्वजों से मिला क्योंकि उनके पूर्वज सर्वपली गाउं में रहते थे इसलिए वे चाहते थे कि उनके नाम के साथ उनके गाउं का नाम भी जुड़ा रहे साधारन परिवार में जनमे राधा कृष्णन का बच्पन तिरुतनी और तिरुपती जैसे धार्मिक स्तलों पर बीता वे शुरू सही पढ़ाई लिखाई में काफी रुची रखते थे उनकी शुरुवाती पढ़ाई Christian Missionary Foundation Lutheran Mission School में हुई और आगे की पढ़ाई उन्होंने मदरास Christian College से पूरी करी राधा कृष्णन को अपनी academic life में कई scholarship से नवाजा गया और इनी का इस्तमाल करके उन्होंने philosophy में master's की degree हासल करी राधा कृष्णन ने philosophy का course खुच से नहीं चुना था और ना ही उनका इस field में कोई खास interest था हुआ ये था कि उनके कजन ने हाली में same college से philosophy में अपनी graduation पूरी करी थी और उन्होंने course खतम होने के बाद अपनी किताबे राधा कृष्णन को दे दी इन किताबों के मिलने पर ही उन्होंने तै करा कि वे आगे की बढ़ाई philosophy के शेत्र में ही करेंगे उस समय पर missionary institutions में जाधा तर Christian professors हुआ करते थे और वो अक्सर Hinduism को criticize किया करते थे राधा कृष्णन को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी और वो अक्सर Indian philosophy और Hinduism को protect करते हुए नजर आ सकते थे पर जिंदगी में कभी भी उन्होंने किसी और institution या धर्म को ठेस नहीं पहुँचाई इसके अलावा डॉक्टर सर्वपली राधा कृष्णन की 16 वर्ष की उम्र में सिवकमू नाम की एक लड़की से शादी करा दी गई थी फिर उन्होंने मदरास presidency school से philosophy बढ़ानी शुरू करी और यहीं से उनका teaching career शुरू हुआ इसके बाद वो University of Mysore में philosophy बढ़ाने गए साथ ही में इस वक्ट जो articles वे लिखते थे पर internationally बढ़े जाते थे और दिन पर दिन वे philosophy के शेतर में कुछ बढ़ा कर रहे थे इसके बाद उन्होंने दो किताबे लिखी जिन में से एक किताब का नाम था The Philosophy of Rabindranath Tagore ये किताब पूर्ण रूप से भारतिय स्पुरेट को दर्शादी है इसके अलावा कई बार उन्हें Harvard University और Oxford University ने guest lectures देने के लिए भी invite करा था डॉक्टर राधा क्रश्नन पूरी दुनिया को ही एक विद्याले के रूप में देखते थे उनका मानना था कि पढ़ाई के दुआरा ही इंसान के दिमाग का सही प्रयोग किया जा सकता है उन्होंने अपने लेख और भाषणों के जरिये भारत की philosophy को दुनिया के सामने रखने में महत्वपुन योगदान दिया सारी दुनिया में उनके लेखों की काफी प्रशंसा की गई है इसके बाद उनका पॉलिटिकल करियर शुरू हुआ जहां वो हमेशा इंडियन स्परेट और इंडियन कल्चर की रक्षा करते हुए सामने आते थे वे इसके खिलाफ थे कि किस तरह से उनिफर्माईज वेस्टन कल्चर हमारे देश के कल्चर को दबा रहा था इनके जनम दिन के दिन टीचर्स डे इसलिए मनाया जाता है क्योंकि जब वे 1962 में भारत के प्रेजिडेंट थे तब देश भर में 5 सेतंबर 1962 को पहली बार टीचर्स डे बनाया गया था दुनिया के सभी महान व्यक्तियों का कहना है कि हम जब तक जिन्दा हैं हमें तब तक जहां से मिले ग्यान बटोरते रहना चाहिए इस बात को एक महान फिलोसोफर ने इस तरह समझाया एक बार एक पढ़ा लिखा इंसान और एक अनपढ इंसान एक साथ बैठे हुए थे और उनके सामने टेबल पर एक किताब रखी हुई थी इस पर उन्होंने बताया कि अगर वो पढ़ा लिखा व्यक्ति भी उस किताब को नहीं पढ़ेगा तो उसमें और जो नहीं पढ़ सकता उसमें क्या फरक्टे जाएगा इसलिए जिस तरह से भी जहां से भी ग्यान मिल सके ले लेना चाहिए और ये सिर्फ किताबों तक ही सीमित नहीं रहना चाहिए Teachers Day का एक student और teacher की जंदगी में बहुत जादा महत्व है Schools और colleges में इस दिन को धूमधाम से मनाया जाता है वैसे तो teacher और student के रिष्टे में एक अनुशाशन होता है लेकिन इस दिन students अपनी teacher को खुल कर बताते हैं कि वे उनके लिए कितने special हैं जहां Teachers Day भारत में 5 सितंबर को मनाया जाता है वहीं बाकी देशों में इस दिन को 5 October के दिन मनाया जाता है तो दोस्तों ये थी कहानी Teachers Day और Dr. सर्वपली राधा क्रिशनन की अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा धन्यवाद